Hello everyone, welcome back to aKeraStudy channel. मैं नितेश यादव लेकर आया हूं आप सभी के सामने एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसमें हम पढ़ेंगे हरियाणा के प्रमुख स्टेडियम के बारे में। सो, पहला स्टेडियम है भीम स्टेडियम। भिवानी में वैसे तो अनेक स्टेडियम हैं, परंतु मुख्य स्टेडियम भीम स्टेडियम है। भिवानी ज़िले को मुक्केबाजों की नगरी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से ही विश्व प्रसिद्ध बॉक्सर विजेंद्र सिंह, जो हरियाणा पुलिस में डीएसपी हैं, ये वर्तमान में प्रोफेशनल बॉक्सर है। ये ऐसे पहले भारतीय बॉक्सर हैं जिन्होंने 2008 ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था। आगे चलते हैं, दूसरा स्टेडियम है फरीदाबाद। फरीदाबाद में राजा नाहर सिंह के नाम से है नाहर सिंह स्टेडियम। इसकी स्थापना 1981 में हुई थी। यह एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है। इस स्टेडियम में अब तक आठ अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैचों का आयोजन हुआ है। पहला वनडे मैच भारत व वेस्टइंडीज़ के बीच 1988 में खेला गया था। जब वर्तमान में इस स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया के सिडनी क्रिकेट ग्राउंड की तर्ज पर पुनर्निर्माण किया जा रहा है। वह फरीदाबाद में ही दूसरा स्टेडियम है हरियाणा राज्य खेल परिसर स्टेडियम। आगे है यमुनानगर में बिल्ट फुटबॉल स्टेडियम। जैसा कि नाम से ही समझ आ रहा है कि यह एक फुटबॉल स्टेडियम है। इसके साथ ही यमुनानगर में तेजल स्टेडियम भी है, जो यमुनानगर का प्रमुख स्टेडियम है। आगे है नेहरू स्टेडियम, गुरुग्राम में है। यह भी एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त स्टेडियम है। इस स्टेडियम में भी विभिन्न प्रकार के खेलों का आयोजन होता रहा है, चाहे वह राष्ट्रीय प्रतियोगिता हो या खेलो इंडिया यूथ गेम्स। अगला स्टेडियम है महावीर स्टेडियम, जो हिसार ज़िले में है। इसका मुख्य स्टेडियम है। यहाँ भी विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताओं का आयोजन प्रतिवर्ष होता है। नेक्स्ट स्टेडियम है महाराणा प्रताप स्टेडियम, जो कि हिसार ज़िले में ही है। दूसरा स्टेडियम है द्रोणाचार्य स्टेडियम, जो कुरुक्षेत्र में है, परंतु गुरु द्रोणाचार्य का निवास स्थान अगर पूछा जाए तो वो गुरुग्राम जिला होगा, इसलिए गुड़गांव का नाम गुरुग्राम भी पड़ा था। इसके बाद बंसीलाल स्टेडियम है, जो रोहतक का प्रमुख स्टेडियम है। अगला स्टेडियम शाह सतनाम स्टेडियम, जो सिरसा में है। वह शहीद भगत सिंह स्टेडियम भी सिरसा में ही है। अर्जुन स्टेडियम जींद जिले का प्रमुख स्टेडियम है। देवीलाल स्टेडियम गुरुग्राम में है। यह भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिवर्ष विभिन्न प्रकार के खेलों का आयोजन किया जाता है। देवीलाल क्रिकेट स्टेडियम पंचकुला में है। वह एकलव्य स्टेडियम जींद जिले का प्रमुख स्टेडियम है। बलिदान स्टेडियम चरखी दादरी में है और कर्ण स्टेडियम करनाल में है और शिवाजी स्टेडियम पानीपत में है। यह भी एक प्रमुख स्टेडियम है। राजीव गांधी स्टेडियम रोहतक में है। अरावली गोल्फ स्टेडियम फरीदाबाद में है। Thanks for watching. अगर वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।